नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में बिहार अमीन की बहाली प्रक्रिया को लेकर सारी जानकारियां आपके साथ साझा करेंगे। और जैसे कि LRC के छात्र जो चाह रहे थे वही हुआ, आपकी मांग फाइनली पूरा हुआ और क्या कुछ है वो सारा कुछ हम इस वीडियो में आपको अपडेट बताएंगे। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इससे बिहार अमीन और भी बिहार का जो भी नए vacancy आएंगे उसके रिगार्डिंग सारे अपडेट आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए हम लोग जान लेते हैं कि LRC के छात्र का क्या मांगे पूरा हुआ और आप लोगों के लिए क्या कुछ ज़रूरी सूचनाएं हैं। आप देख सकते हैं ये आपको कल के पेपर में ये न्यूज़ आपको मिल जाएंगे और सारे पेपर में आपको देखने को मिल जाएंगे। कोई भी पेपर आप उठा लीजिए उसमें आपको ये देखने को मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं जल्द होगी जूनियर इंजीनियर की बहाली, हाई कोर्ट में सरकार ने दिया हलफनामा। तो आप सब की बहाली की प्रक्रिया जल्द होने जा रही है। जूनियर इंजीनियर की जो बहाली होंगे उसमें नए तरीके से अब नए सिरे से बहाली होने जा रही है। तो यह कौन सा पद है, या नया पद है या किन पदों को लेकर बताया जा रहा है, ये सारे कुछ हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो ये आप लोगों की जो 2019 की जो vacancy थी जिसका आप सब कह रहे थे कि इसको नए सिरे से लाना चाहिए, जैसे कि 2019 की जो vacancy थी BTSC JE, आप सबको ध्यान होगा BTSC JE पे सारे अभ्यर्थी नज़र बैठाए हुए थे क्योंकि बहुत अच्छा पोस्ट है BTSC JE, क्योंकि आपको डायरेक्ट JE का पोस्ट ये दे सकता है। अमीन के पोस्ट से तो कितना गुना अच्छा है और ये परमानेंट पोस्ट भी है। इस पोस्ट को फाइनली जो हाई कोर्ट की तरफ से 16 फरवरी को जो डिसीजन आया, 16 फरवरी को, उसमें बोला गया कि नए सिरे से आप बहाली की प्रक्रिया लाइए और उसमें 4 मंथ का समय दिया गया। ऐसा नहीं कि LRC में जो समय दिया गया उसके अनुसार ये चलेगा, क्योंकि LRC में सरकार ने टाइम दिया है, इसमें कोर्ट ने टाइम दिए हैं। तो 4 महीना मतलब 4 महीना होंगे। तो 4 महीना में बोला गया है कि नए सिरे से इस बहाली की प्रक्रिया को लाया जाए। तो इसमें अब यदि नया सिरा से बहाली की प्रक्रिया होंगे तो आप लोगों को इसमें बेनिफिट मिल जाएगा। जितने भी डिप्लोमाधारी है उन सारे अभ्यर्थियों को फॉर्म भरने का मौका मिलेंगे और इसमें विज्ञापन नए सिरे से निकाला जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं कि आप इस वीडियो को पोज करके पढ़ भी सकते हैं और ये हम आपको डिस्क्रिप्शन में ये आर्टिकल का लिंक भी दे देंगे। सरकार ने पटना हाई कोर्ट में हलफनामा दायर किया। तो इसको किसको लेकर दायर किया? दायर किया और कहा कि जल्द जूनियर इंजीनियर की बहाली होगी। कोर्ट में राज्य सरकार की ओर से दायर हलफनामा को मंजूरी मंजूर करते हुए बहाली नियमों में बदलाव कर नए सिरे से बहाली विज्ञापन प्रकाशित करने का आदेश दिया। तो नए सिरे से अब विज्ञापन प्रकाशित होगा, नए सिरे से आपकी बहाली का प्रक्रिया होंगे, तो इसमें आप सबको मौका मिलेगा। और जो अमीन वाले छात्र है उसमें अब B T S C J E का जो छात्र है वो भी फॉर्म फिल करेंगे। वैसे भी सब फॉर्म फिल किए ही थे, लेकिन अब अब और भी जिन कैंडिडेटों का इसमें फंसेगा वो भी करेगा। तो क्या ऐसे अभी फाइनली मुहर नहीं लगा, लेकिन समझिए हो ही गया है। तो आप सब चाहते भी थे LRC के अभ्यर्थी का जो कमेंट आते थे, कुछ अभ्यर्थियों का कुछ तो ऐसे नहीं थे, कुछ अभ्यर्थियों का कमेंट आते थे कि हम लोग को भी इसमें एलिजिबल होना चाहिए। तो वैसे BTSC के छात्र बहुत परेशान है क्योंकि बिहार में जॉब मिलता नहीं है, आता भी है vacancy तो उसको कैंसिल कर दिया जाता है। जैसे कि आप सबको पता है कि आपका ही vacancy आया उसको कैंसिल कर दिया। तो बिहार में ये चलता रहता है, इसलिए किसी को जॉब हो रहा है तो होने दीजिए, चाहे वो आपके ही पैरेलल हो या कोई भी हो, क्योंकि बिहार में एक बार जब vacancy को रद्द कर दिया जाता है तो थोड़ा सा समय ले लेता है। तो और आप सबको ये न्यूज़ बताना था और आपको महाशिवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं शुभकामनाएं। आप सब एंजॉय करिए और और भी जो न्यूज़ होंगे LRC के रिगार्डिंग सारे अपडेट हम आपको बताएंगे, केस के रिगार्डिंग भी, केस में क्या कुछ हुआ था। और कुछ दिनों से हम BTSC JE के रिगार्डिंग ही वीडियो बनाते थे, क्योंकि BTSC JE का कोर्ट में केसेज चल रही थी लगातार, कंटिन्यू कर सकते हैं कि चौदह फरवरी से केस चल रही थी, तो इस वजह से उन्हीं का वीडियो ज़्यादा प्रोवाइड करते थे। तो LRC के रिगार्डिंग भी केस में क्या कुछ हुआ, केस का अपडेट भी बताएंगे, बहाली की प्रक्रिया को लेकर भी सारे अपडेट हम आपको बताते रहते हैं। तो आप चैनल के साथ बने रहे। अभी तक का यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.